यूट्यूब चैनल में एक बार फिर से आप सबों का बहुत बहुत स्वागत है। आप देख रहे हैं Hindustan Ki Jhalak. दोस्तों, यदि आप CSC आईडी लेने के लिए सोच रहे हैं तो यह वीडियो आपके लिए इंपॉर्टेंट है। CSC आईडी लेने से पहले सबसे पहले आपको टीसी में रजिस्ट्रेशन करना होता है, उसके बाद आपको टीसी का एग्जाम पास करके CSC आईडी के लिए अप्लाई करना होता है। तो आज की इस वीडियो में मैं आपको टीसी में रजिस्ट्रेशन कैसे करेंगे, टीसी में रजिस्ट्रेशन करने का सही तरीका क्या है, सही प्रोसेस क्या है, आज के इस वीडियो में आपको कंप्लीट जानकारी देंगे। यदि आप सही तरीका को नहीं जानेंगे, सही प्रोसेस को नहीं जानेंगे, CSC आईडी लेने में आपको परेशानी का सामना करना पड़ेगा। तो टीसी में रजिस्ट्रेशन करने का सही तरीका क्या है, आज के इस वीडियो में बताने जा रहे हैं। तो चलिए बिना देरी किए वीडियो को फटाफट शुरू करते हैं। सबसे पहले आपको अपने मोबाइल या कंप्यूटर में ब्राउजर को ओपन कर लेना है। ओपन करने के बाद यहाँ पर आपको गूगल सर्च में टीसी एग्जाम टाइप करके सर्च कर लेना है। जैसे ही टीसी एग्जाम टाइप करके सर्च करेंगे, पहला वेबसाइट आपको देखने को मिल जाएगा C S C entrepreneur dot in. तो इस पर आपको क्लिक कर लेना है। जैसे उस पर क्लिक करेंगे आप टीसी की वेबसाइट पर पहुंच जाएंगे। देखिए ये ओपन हो रहा है। इस प्रकार का यहाँ पर आपको नोटिफिकेशन देखने को मिलेगा, तो इसे हम कैंसिल कर देंगे। उसके पहले दोस्तों यहाँ पर आपको थ्री डॉट देखने को मिल रहा है, तो थ्री डॉट पे आपको क्लिक कर लेना है। और यहाँ पर दोस्तों आपका डेस्कटॉप मोड डिसेबल रहेगा, तो यहाँ पर आपको डेस्कटॉप मोड के ऑप्शन पर आपको टिक कर लेना है। जैसे टिक करेंगे तो आपका ये ब्राउज़र डेस्कटॉप मोड में हो जाएगा। यदि आप मोबाइल में यूज कर रहे हैं, कंप्यूटर में यूज कर रहे हैं, तो आपको ये सभी करने का ज़रूरत नहीं पड़ेगा, डायरेक्ट आप वेबसाइट पे चले आएंगे। जैसे आएंगे यहाँ पर नीचे आपको देखिए लॉग इन विथ अस का ऑप्शन देखने को मिल रहा है, तो इस पर आपको क्लिक कर देना है। जैसे उस पर क्लिक करेंगे इस प्रकार का पेज आपके सामने खुल करके आ जाएगा। यहाँ पर आपको वेट करना है। देखिए इस प्रकार का डैशबोर्ड आपके सामने खुल करके आ जाएगा। यहाँ पर दोस्तों आपको रजिस्ट्रेशन का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। उसके बाद यहाँ पर देखिए आपको लॉगिन का भी ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। यहाँ पर दोस्तों आप रजिस्ट्रेशन सक्सेसफुली कर लेते हैं तो यहाँ पर उसके बाद आपको लॉगिन करना होता है। तो यहाँ पर मैं आज के इस वीडियो में आपको टीसी में रजिस्ट्रेशन करने का सही तरीका बताने जा रहा हूँ। तो यहाँ पर हम रजिस्टर पर क्लिक कर देंगे। जैसे ही रजिस्ट्रेशन पर क्लिक करेंगे तो देखिए इस प्रकार का इंटरफेस आपके सामने खुल करके आ जाएगा। इस प्रकार का डैशबोर्ड आपके सामने खुल करके आ जाएगा। यहाँ पर देखिए आपसे नेम फिल करने के लिए बोला जा रहा है। थोड़ा सा इसे हम जूम कर लेते हैं ताकि आपको सही से दिखे।
यहाँ पर देखिए सबसे पहले आपको अपना नाम फिल करना है। देखिए as per government ID proof, यानी कि आपके आधार में जो नाम है उसी को यहाँ पर फिल करना है। उसके बाद मोबाइल नंबर आपको फिल कर लेना है। उसके बाद यहाँ पर आपको वैलिड ईमेल आईडी फिल कर देना है। उसके बाद यहाँ पर आपको father name, mother name, spouse name ये सभी फिल करना है। उसके बाद यहाँ पर आपको स्टेट को सेलेक्ट करना पड़ेगा, फिर डिस्ट्रिक्ट को सेलेक्ट करना पड़ेगा, फिर यहाँ पर आपको अपना फुल एड्रेस को फिल करना होगा। यहाँ पर फुल एड्रेस में आपको अपना आधार में जो डिटेल्स है, जो जो फुल एड्रेस है उसी को फिल करना है। उसके बाद यहाँ पर आपको जेंडर को सेलेक्ट कर लेना है। उसके बाद यहाँ पर आपको डेट, डेट ऑफ बर्थ को फिल करना है। उसके बाद यहाँ पर आपको अपना अपलोड स्टूडेंट फ़ोटो, तो यहाँ पर आपको एक अपना पासपोर्ट साइज फ़ोटो को अपलोड करना होगा। उसका साइज होगा पचास के बी से नीचे का, जेपीजी या पीएनजी में होना चाहिए। उसके बाद स्क्रॉल करते हुए नीचे आएंगे। उसके बाद यहाँ पर आपको कैप्चा को फिल करके सबमिट पर क्लिक करना होगा। उसके पहले दोस्तों यहाँ पर ऊपर में आपको ध्यान देना होगा। यहाँ पर देखिए, यहाँ पर दोस्तों ऊपर में देखिए आपको चलता हुआ देखने को मिलेगा, dear candidate kindly enter the details carefully as per your photo ID proof. यहाँ पर बोला जा रहा है दोस्तों आपके आईडी प्रूफ में जो डिटेल्स है उसी को फिल करना है, उसके अलावे आपको कुछ भी फिल नहीं करना है। आपके आधार में जो डिटेल्स है उसी को फिल करना है। उसके बाद आगे देखते हैं क्या है। तो यहाँ पर आपको सावधानी से फिल करना है। उसके बाद देखिए there is no option of correction once your submit the details. यदि आप उसमें डिटेल्स जो भी सबमिट करेंगे उसमें करेक्शन का कोई ऑप्शन नहीं है। तो यहाँ पर आपको केयरफुली सावधानी पूर्वक से आपको डिटेल्स फिल करना है। आपके आधार में जो डिटेल्स है उसी को फिल करना है, उसके अलावे आपको कुछ भी फिल नहीं करना है। यहाँ पर यदि आप कुछ अदर फिल कर देते हैं तो आपका रजिस्ट्रेशन तो हो जाएगा, एग्जाम भी आपका क्लियर हो जाएगा। उसके बाद आप CSC आईडी के लिए अप्लाई करेंगे। यदि आप नाम में कुछ गलत किए हैं तो आपको वहाँ पर रजिस्ट्रेशन करते समय, CSC आईडी के लिए अप्लाई करते समय वहाँ पर आपको नेम में मिसमैच बताएगा। यदि आप एड्रेस में कुछ चेंजेस करते हैं, कुछ बदलाव करके यहाँ फिल करते हैं, तो आपको जब आप CSC आईडी के लिए अप्लाई करेंगे तो वहाँ पर आपको एड्रेस मिसमैच बताएगा। तो ये सभी बातों का आपको ध्यान रखना होगा। इन सभी बातों का ध्यान रख के आपको tec में रजिस्ट्रेशन करना होगा। तो यहाँ पर tec में रजिस्ट्रेशन करने के लिए आपको यहाँ पर फ़ी भी पेमेंट करना होता है। तो चलिए हम डेमो के तौर पर आपको डिटेल्स फिल करके आपको कितना फ़ी करना होगा आपको आगे प्रोसेस करके आपको दिखाते हैं। तो चलिए सबसे पहले हम डिटेल्स को फिल कर लेंगे, उसके बाद आगे आपको प्रोसेस करके दिखाएंगे। डेमो के तौर पर यहाँ पर मैं सभी को फिल कर दिया, उसके बाद सबमिट पर क्लिक कर देंगे। जैसे सबमिट पर क्लिक करेंगे यहाँ पर ये लोडिंग लेगा, तो यहाँ पर आपको प्रतीक्षा करना है।
जैसे ही सबमिट पर क्लिक करते हैं इस प्रकार का इंटरफेस आपके सामने खुल करके आ जाएगा। यहाँ पर देखिए पेमेंट का ऑप्शन आ चुका है, यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे। यहाँ पर देखिए, यहाँ पर आपको चौदह सौ उनासी रुपया बहत्तर पैसा आपको पेमेंट करना होगा। टोटल अमाउंट देखिए यहाँ पर भी आपको देखने को मिल जाएगा चौदह सौ उनासी रुपया बहत्तर पैसा। उसके बाद नीचे आएंगे तो यहाँ पर देखिए आपको पेमेंट का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। यहाँ पर आप कैसे पेमेंट करना चाहते हैं, यहाँ पर देखिए डेबिट कार्ड है, नेट बैंकिंग है, यूपीआई है। तो यहाँ से आप यूपीआई के माध्यम से भी आप पेमेंट कर सकते हैं। जैसे ही यूपीआई पर क्लिक करेंगे यहाँ पर आपको इस प्रकार का ऑप्शन आपके सामने खुल करके आ जाएगा। यहाँ पर आप भीम यूपीआई के माध्यम से कर सकते हैं, PhonePe, Google Pay, Paytm, WhatsApp, other UPI को भी यहाँ पर आप ऐड कर सकते हैं। उसके बाद मेक पेमेंट पर क्लिक करना होगा।
उसके बाद आपसे यूपीआई आईडी मांगा जाएगा, तो यहाँ पर आपको यूपीआई आईडी फिल कर देना। जैसे आप यूपीआई आईडी फिल करेंगे आपके एप्लीकेशन में एक नोटिफिकेशन जाएगा, तो वहाँ पर आपको पेमेंट का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। वहाँ से आप पेमेंट कर देंगे तो यहाँ पर आपका पेमेंट सक्सेसफुली हो जाएगा। सक्सेसफुली होते ही आपको एक टीसी नंबर और पासवर्ड आपके नंबर पर मैसेज चला जाएगा और साथ ही आपको ईमेल में भी मिल जाएगा। वहाँ से आप अपना टीसी के नंबर को देख सकते हैं, रजिस्ट्रेशन नंबर को देख सकते हैं और पासवर्ड आपका क्या है वो भी आपको देखने को मिलेगा।
तो यहाँ पर मैं डेमो के तौर पर आपको ये सभी करके दिखा रहा हूँ। तो इस प्रकार तो इस प्रकार से आप बड़े ही आसानी से टीसी में रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं और सीएससी आईडी के लिए अप्लाई कर सकते हैं, सीएससी आईडी को ले सकते हैं। आज के इस वीडियो में मैं आपको टीसी में रजिस्ट्रेशन करने का सही तरीका क्या है, आज की इस वीडियो में आपको कंप्लीट जानकारी दे दिया हूं। अगले वीडियो में मैं आपको लॉगिन करने के बाद आपको कैसे एग्ज़ाम देना है, एग्ज़ाम देने का सही तरीका क्या है, अगले वीडियो में आपको कंप्लीट जानकारी देंगे। उम्मीद है यह वीडियो आपको पसंद आया होगा, साथ ही हेल्पफुल भी लगा होगा। आप हमें कमेंट करके बता सकते हैं यह वीडियो आपको कैसा लगा। इस वीडियो को बनाने का उद्देश्य है जानकारी प्राप्त करना और कुछ नहीं। तो आज के लिए इस वीडियो में इतना ही, फिर मिलते हैं अगले वीडियो में एक नए वीडियो के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।